मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने अपनी जो जो उधर की पुलिस है वो शामली में, बागपत में, बड़ौत में, मेरठ में सब जगह लगा रखी है, तैनात कर रखी है बॉर्डर पर कि कोई भी आ ना जाए।
पढ़े लिखे नहीं है, लेकिन आप बिल ले आइए, उसमें स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट ज्यों की त्यों आप लागू कर दीजिए, हम आंदोलन वापस ले लेंगे।
पढ़े हुए ना हम ढोर है, सूटे से बंध रहे हैं, सूटे से बंधे हुए हैं, ढोर है हम तो। मोदी पढ़ा हुआ।
मोदी चाय कहाँ बेचता था? कोई स्टेशन है आज तक बना हुआ? वो स्टेशन कहाँ पे है? बच्चे सड़कों पे हैं, हम सड़कों पे हैं, परिवार सारे सड़कों पे हैं, और आप कह रहे हैं कि मोदी अच्छा है।
देश के प्रधानमंत्री खुद को फकीर कहते हैं और खुद दस लाख का सूट पहने तो कोई दिक्कत नहीं।
हाँ। कौन प्रधानमंत्री है? तो बनाया किसने है? ऊपर से बन गया था, ऊपर से गिरा था क्या प्रधानमंत्री?
मोदी को लेके तो आओ, उसे हम बताएँगे तूने अच्छा करा नहीं करा।
ये कुछ लोग बिके हुए हैं, GODI MEDIA है, उसने उसने पंद्रह लाख की बात की, उसका गुणगान किया, जीएसटी की बात की, उसका गुणगान किया, दो करोड़ रोजगार की बात की, उसका गुणगान गुणगान किया। आज किसान की गर्दन मरोड़ने के लिए जो बिल ले आए उसका गुणगान कर रहे हैं। वो बेचारा चौकीदार था अडानी अंबानी का, वो पूरी बात नहीं कह पाया।
किसान आंदोलन लगातार जारी है। तीन बड़े जगह है किसानों के जमने का। पहला है सिंघू बॉर्डर, दूसरा है टिकरी बॉर्डर और तीसरा है गाजीपुर। आज मैं ghazipur border आपको दिखा रहा हूँ और मेरे कैमरामैन आपको दिखाएँगे कि ghazipur border में सबसे कम भीड़ है, उसके बाद भी किस तरह का इंतजाम है, सुरक्षा इंतजाम है। देखिए कि तीन लेयर चार लेयर की बैरिकेडिंग की गई है किसान आंदोलन को रोकने के लिए और तीन से चार लेयर की बैरिकेडिंग है। तो आज मैं गाजीपुर का दिखाऊंगा, फ्राइडे को कोशिश करूंगा कि आपको टिकरी दिखाऊं और संडे को मैं सिंघू बॉर्डर दिखाऊंगा। तो मेरे कैमरामैन चलते रहेंगे। और चलिए तारा दिखाइए। तो ये देखिए, ये यहाँ से आंदोलन ये शुरू होता है और इस तरह से ट्रैक्टरों का जमावड़ा है, लेकिन ये आंदोलन बहुत बड़ा है। और आप अभी सीधे चलेंगे हाईवे पर, देखिए दोनों तरफ मेरे कैमरामैन दिखाते रहेंगे कि लोगों ने परमानेंट जाम कर रखा है। ये सबसे कम लोग यहाँ जमा है ghazipur border पर और सबसे कम लोग जो है वो ghazipur border पर जमा है। उसके बाद उससे ज़्यादा टिकरी बॉर्डर पर जमा है, उसके बाद सिंघू बॉर्डर पर जमा है। तो संडे को मैं सिंघू बॉर्डर पर ले चलूँगा। और इस तरह से देखिए कि 24 घंटा मीडिया का जमावड़ा होता है, लोग मीडिया पर नज़र रखते हैं, मीडिया से बात करते रहते हैं। यहाँ जो है, यहाँ की जो ghazipur border की जो बागडोर है वो टिकैत ने संभाल रखी है, राकेश टिकैत जो है किसान नेता। और ये फ्लाईओवर का भी मैं नीचे दिखा रहा हूँ, यहाँ भी लगातार लंगर चलता रहता है, लोग बात करते रहते हैं और तमाम किसान नेता जो है यहाँ डटे रहते हैं। आ, ये, ये गाजीपुर आज हम दिखा रहे हैं देश को। आ, कितनी आ, लोग आते होंगे रोज कम से कम यहाँ?
भैया यहाँ तो कोई गिनती नहीं है, यहाँ रात की सोने वाली टीम अलग है, दिन की आने वाली टीम अलग है, खाना चल रहा है, भंडारा चल रहा है। हमारे बाबा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने अपनी जो जो उधर की पुलिस है वो शामली में, बागपत में, बड़ौत में, मेरठ में सब जगह लगा रखी है, तैनात कर रखी है बॉर्डर पर कि कोई भी आ ना जाए। लेकिन हम पुलिस को धन्यवाद देते हैं जो सहयोग कर रही है, हालांकि लोगों को रोक लेती है। आज एक जत्था आया है, उसे तीन दिन बाद शामली से यहाँ तक पहुँचने में लगा दिया है। कई हजार आदमी अभी रोडों पे आ रहा है धीरे धीरे।
तो देखिए टिकैत जा रहे हैं, टिकैत जो है वो उन्होंने ghazipur border संभाल रखा है। मैं आपको आज ghazipur border दिखा रहा हूँ, इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कल टिकरी बॉर्डर और फिर सिंघू बॉर्डर भी दिखाऊंगा। तो ये ghazipur border लोग आने, मतलब अभी प्रशासन आपको चौकसी कर रहा है आप लोगों पर।
देखिए कितनी चौकसी प्रशासन कर ले, कितनी पुलिस लगा ले, ये अन्नदाता है, ये देश का सत्तर परसेंट आबादी ये किसानों की है। और जब किसान का मुद्दा है, किसान निकल पड़ा है, तो ये मुगालते में न रहे। किसान
मीडिया वाले लोग कह रहे हैं कि किसान कम है, एक्टिविस्ट ज़्यादा है, नेता ज़्यादा है।
अच्छा, हम तो हम तो आपसे सवाल करते हैं, जो आपने हमसे सवाल किए हैं, अब हम आपसे सवाल करते हैं कि चारों तरफ कैमरा घुमाइए और हाँ, और उसके बाद हमें ये बताइए कि ये जो किसान नहीं लग रहा है, ये किसान नेता नहीं लग रहा है, ये किसान नहीं है।
घुमा दीजिए कैमरा।
हम बात आपकी मान लेंगे, हम यही मानेंगे, ऑन ऑन रिकॉर्ड मानेंगे।
तो काहे टीवी अखबार वाला ऐसा कह रहा है?
पूरा मीडिया ये कुछ लोग बिके हुए हैं, GODI MEDIA है, उसने उसने पंद्रह लाख की बात की, उसका गुणगान किया, जीएसटी की बात की, उसका गुणगान किया, दो करोड़ रोजगार की बात की, उसका गुणगान, गुणगान किया। आज किसान की गर्दन मरोड़ने के लिए जो बिल ले आए उसका गुणगान कर रहे हैं। ये बिके हुए लोग हैं, उनके नाम मत लिखवाओ हमसे, लेकिन किसान समझ गया है, जान गया है। लेकिन एक बात और कहना चाहते हैं आपके माध्यम से, हम याद करते हैं कि जब ये मोदी जी आए थे तो उन्होंने कहा मैं चौकीदार हूँ, मैं चौकीदार हूँ। तो मैं सोचता हूँ मोदी का भी कोई बहुत दोष नहीं है, वो बेचारा चौकीदार था अडानी अंबानी का, वो पूरी बात नहीं कह पाया था। आज हमारे ये समझ में आया है,
चलिए आप बड़ा आरोप लगा रहे हैं। हाँ,
मैं, मैं एक बात बताऊं दूं, आप कह रहे हो कि लोग कहते हैं कि ये किसान नहीं है, मैं कहता हूं मीडिया वो कहती है जो मोदी जी की गुलाम है।
मीडिया वाले कहते हैं, मैं लोग नहीं। हाँ, मैं SOCIAL MEDIA हूँ।
जब जब जब
मैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जो मोदी जी की IT cell है, लाखों रुपए जो देश का बर्बाद हो रहा है, वो कहती है और गुलाम मीडिया कहती है। मैं ये कहता हूँ किसान अगर यहाँ नहीं है तो हमारे आपके पास ईडी है, सीबीआई है, हमारी जांच करा लो और जांच कराने के बाद हमारे, हमारी जो कानून है, जो आपने तीन कानून है, जो काला कानून किसान के लिए दिया है, वो हमें नहीं चाहिए, हमारी एमएसपी हमें चाहिए, इससे ज़्यादा हम कुछ नहीं मांग रहे।
जब वो सुन लीजिए, रुक रुक के जाइए, जब वो कहते हैं कि किसान यहाँ किसान नहीं है, KHALISTANI है, आतंकवादी है, तमाम बातें कहते हैं, तो, तो उसे तो आप छापते हो, उसे आप दिखाते हो।
चलिए तो आए। हाँ, हाँ।
जब मैं कह रहा हूं तो आप उसे क्यों, क्यों चलने लगे कि बड़ा आरोप लगा दिया। मैं बिल्कुल पूरे होशो हवास में ये बात कहता हूं कि इन्होंने जो पहले कहा था मैं चौकीदार हूं, हम समझ नहीं पाए थे, वो सच बोल रहे थे। वो अडानी अंबानी जैसे बाईस घराने उनके चौकीदार हैं। सुनते जाइए, क्योंकि जो तीन बिल आए हैं उससे पहले अंडा अडानी के जो गोडाउन है वो बनने लगे थे। तो क्या उसे क्या क्या उसे कोई सपना आ गया था?
मोदी जी की शिकायत सुन नहीं सकते।
ये तय हो गया था पहले से, तय हो गया था कि किसानों की असमत बेची जाएगी तो अपनी तैयारियाँ शुरू कर दो। आप इसको क्यों नहीं दिखाओगे? जब वो कहते हैं अनर्गल बातें कहते हैं, इनको आतंकवादी बताते हैं, इनको KHALISTANI बताते हैं, उसे आप दिखाते हो। और जब मैं कहता हूँ कि यार आज भी आज क्या प्रॉब्लम है, किसान अगर ये कह रहा है कि भाई एमएसपी लीगलाइज कर दो, क्या प्रॉब्लम है?
वो तो कह रहे हैं कि स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट लागू हो गई, आप लोग को जानकारी नहीं है, आप लोग पढ़े लिखे हैं ही नहीं किसान।
प्रॉब्लम जी हाँ जी हाँ जी हाँ, बिल लाइए। हम पढ़े लिखे नहीं है, लेकिन आप बिल ले आइए, उसमें स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट ज्यों की त्यों आप लागू कर दीजिए, हम आंदोलन वापस ले लेंगे, वापस ले लेंगे।
हाँ, ये है असली किसान है।
पढ़े हुए ना हम ढोर है, सूटा से बंध रहे हैं, सूटा से बंधे हुए ढोर है हम तो।
हाँ? हाँ।
मोदी पड़ा हुआ है।
चलिए आपको दिखाता हूँ और आपको दिखाता हूँ किसान आंदोलन की तमाम तस्वीरें दिखा रहा हूँ। देखिए युवा लोग जो हैं, ये सब लोग जो हैं, आप लोग को तो कहता है कि जींस वाला किसान ही नहीं होता है। हाँ?
क्यों नहीं होते? सब होते हैं।
हाँ।
फिर नंगे होके थोड़ा घूमेंगे किसान।
हाँ।
किसान कैसा होता है पहले ये बताओ।
फटा कपड़ा हो, जूता ना हो, हाथ में हाथ पैर अच्छे ना हो,
क्यों किसान बिल्कुल नंगा भूखा है, हैं? और नेता कैसा होना चाहिए? कैसा नेता चाहिए तुम्हें?
नेता तो मोदी जी टाइप का चाहिए।
है मोदी जैसा चाहिए?
नेताजी ना,
तो फिर उससे जाके बात करो, फिर हमारे पास क्यों आ रहे हो? फिर उससे जाके बात करो, हमारे पास क्यों आ रहे हो? फिर मोदी से बात करो जाके। मोदी चाय कहाँ बेचता था? कोई स्टेशन है आज तक बना हुआ? वो स्टेशन कहाँ पे है?
बडनगर, बड
हम तो चाय भी पिला रहे हैं, वो भी फ्री में, और साथ में पकौड़े भी खिला रहे हैं। अब बताओ मोदी कौन है और हम कौन है? बताओ।
तो गुस्सा है लोगों में, देखिए किस कदर गुस्सा है।
है जायज गुस्सा, गुस्सा ऐसे गुस्सा कर रहे हैं, गुस्सा जायज कर रहे हैं हम।
का है गुस्सा? का है?
अरे तुम्हें नहीं पता क्या क्या कर रहे हैं?
आप ही लोग तो चुने हैं,
आप कह रहे हैं मोदी अच्छा है, कहाँ मोदी अच्छा कर रहा है?
आप ही लोग तो चुने हैं,
अरे यहाँ मेरी बात सुनो, बच्चे सड़कों पे हैं, हम सड़कों पे हैं, परिवार सारे सड़कों पे हैं, और आप कह रहे हैं कि मोदी अच्छा है।
तो आप ही तो चुन, आप ही तो चुने आप ही लोग।
कैसे कह रहे हैं मोदी अच्छा है? हमने नहीं चुना, अगर हमने गलती कर ली तो अगली बार नहीं होगी। अगर गलती हो गई है जनता से तो अगली बार गलती नहीं होगी।
कह रहा है आप लोग को बहकाया गया है।
अरे किसने बकाया, कौन है बकाने वाला? कुछ सामने तो ला। ये सब किसान तो खड़े हैं।
CONGRESS, CONGRESS.
कौन CONGRESS? CONGRESS है कौन? तुम CONGRESS CONGRESS कर रहे हो, CONGRESS है कौन?
दे, देश देश के प्रधानमंत्री खुद को फकीर कहते हैं और खुद दस लाख का सूट पहने तो कोई दिक्कत नहीं, किसान जींस पहने तो दिक्कत।
हाँ हाँ,
देश के प्रधानमंत्री खुद को फकीर कहते हैं, विदेश से लाई हुई बसें।
चलिए तो मैं मैं दिखा रहा हूँ।
तिरासी तिरासी हजार करोड़ का जहाज लेके घूम रहा है, तुम कह रहे हो फकीर है, मोदी अच्छा है।
तो प्रधानमंत्री है ना, तो तो प्रधानमंत्री है ना,
हम हैं जो भूखे मर रहे हैं, हम सड़कों में बैठे हैं। कौन प्रधानमंत्री है? तो बनाया किसने है? ऊपर से बन के आया था, ऊपर से गिरा था क्या प्रधानमंत्री?
तो आप तो आपने
हमने बनाया है, और अगली बार बन नहीं पाएगा।
भाई ने डल रहा हमने डल रहा यार बहुत।
हाँ।
नहीं, प्रधानमंत्री तो ऐसे हो जैसा वो था मनमोहन सिंह।
आप कह रहे हैं मोदी अच्छा है, तो मोदी अच्छा है फिर मोदी के पास जाओ ना।
सुनो, प्रधानमंत्री हो ऐसे हो जैसा मनमोहन सिंह। ए, उसके नहीं बोलते नहीं, काम करता था, काम करता था।
वो तो बोलते ही नहीं थे।
वो बोलता नहीं है, चुप नहीं हो रहा। कभी कोई कानून, कभी कोई कानून, कभी जीएसटी, कभी नोटबंदी, कभी कुछ, कभी
चलिए चलिए मैं आपको ghazipur border दिखा रहा हूँ।
हाँ जी भाई।
हाँ हाँ, ghazipur border दिखा रहा हूँ आपको। तो ये तमाम देखिए इस तरह का गुस्सा है, रोष है।
और मैं कोई प्लानिंग करके किसी से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं नॉर्मली नॉर्मल वे में किसानों से बात कर रहा हूँ। ये लंबा जहाँ तक मैं चलूँगा वहाँ तक किसानों का आंदोलन है। मेरे कैमरा में जाएंगे, हम लोग चाहते हैं कि इसको जल्दी बाइंड अप करें। पुलिस की बैरिकेड भी है, लंगर भी किसानों का हिस्सा है आंदोलन का। और ये देखिए ghazipur border की आपको तस्वीरें दिखा रहा हूँ। मैं टिकरी भी गया हूँ, सिंघू भी गया हूँ। फ्राइडे सैटरडे को टिकरी बॉर्डर और SINDHU BORDER दिखाऊंगा। ये तमाम किसान आंदोलन का तस्वीरें दिखा रहा हूँ। किसान डटे हुए हैं, सरकार मीडिया को आगे कर रही है, 700 प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली है। उसको लगता है कि मीडिया के जरिए किसानों के बारे में एक परसेप्शन बना देंगे। ये देखिए क्या कह रहे हैं, बताइए।
बाबूजी क्या कहें बताइए।
कह रहा है आपके, आपके आंदोलन तो भीड़ ही नहीं है।
भीड़ नहीं है, भीड़ हमें जरा एक बारी नहीं अवेलेबिलिटी तो दो यहाँ पे आने के लिए। भीड़ तो आपसे इतनी हो जाएगी, आपसे बंदे नहीं देखे जाएंगे
हमें भीड़ की जरूरत नहीं है।
तो मोदी जी कह रहे हैं हम तो बढ़िया कर रहे हैं, एमएसपी लागू कर रहे, एमएसपी ने।
बंदर नचा दो अभी खेल इतने, इतना
ना उसे उसे ले,
हाँ?
स्टार्ट है, बंदर नचा दो, बंदर नचाने के बाद में पब्लिक ही पब्लिक।
हाँ मोदी को लेके तो आओ, उसे हम बताएंगे तूने अच्छा करा नहीं करा।
चलिए, तो ये युवा लोग हैं, ये तमाम आंदोलन की तस्वीरें दिखा रहा हूँ। ज़्यादा समय नहीं है और, अ, कोशिश है कि ये गाजीपुर का आंदोलन है और, अ, यहाँ टिकैत ने मोर्चा संभाल रखा है। यूपी बॉर्डर है, गाजीपुर यूपी बॉर्डर है और दोनों ये लंबा, अ, लंबा सफ़र आपको तय करना पड़ेगा यहाँ से वहाँ जाने के लिए। बीच बीच में लोगों से बात करा रहा हूँ। तो जो किसान आंदोलन के समर्थक हैं, जो किसान आंदोलन से जुड़े हुए हैं, उनका बड़ा तबका है, उनके सिंपैथी बहुत है। लेकिन जो किसान आंदोलन के खिलाफ हैं वो सिलेक्टेड लोग हैं, जो BJP के कार्यकर्ता हैं, RSS के कार्यकर्ता हैं या प्रधानमंत्री के लोग, करीबी लोग हैं। देखिए कंबल भी बांटा जा रहा है, लोग कंबल भी ले रहे हैं। सर्दियों का मौसम है तो किसान आंदोलन के तमाम रंग आपको दिखा रहा हूँ। सर्दी का मौसम है, हम आप जब अपने घरों में बैठे हैं तो किसान यहाँ सड़कों पर बैठा हुआ है। तो ये तमाम तस्वीरें दिखा रहा हूँ आपको, ये तमाम तस्वीरें दिखा रहा हूँ आपको। देखिए किस तरह से आ, किसान जो है, ये देखिए मेडिकल कैंप लगा हुआ है, तो लगातार लोग मेडिकल कैंप भी लगा रहे हैं। ये तमाम किसान आंदोलन का क्या है। कितने दिनों से आ रहे हैं आप लोग?
जब से ये आंदोलन शुरू हुआ है तभी से हम लोगों की कैंपिंग चल रही है।
तो क्यों आप लोग फ्री में क्यों किसानों की मदद कर रहे हैं?
हम किसान परिवार से हैं, हम पहले किसान हैं और बाद में डॉक्टर हैं।
तो ये प्रधानमंत्री मोदी और उनके सलाहकार, टीवी चैनल वाले तो कह रहे हैं कि सब बेकार बहके हुए लोग हैं, आप लोग पढ़ लिख के सब कर रहे हैं।
ऐसा कुछ नहीं है, किसान अब अनपढ़ नहीं है, किसान पढ़ा लिखा हुआ है, जागरूक है, वो अपने हक के बारे में जानता है, उसे क्या करना है क्या नहीं करना है। जिस कानून को हम लोग नहीं चाहते, सरकार हमें उस पर आमादा क्यों कर रही है, जबरदस्ती क्यों थोपा जा रहा है?
तो देखिए किसान के जो बेटे हैं, किसान के जो सिंपथाइजर है, डॉक्टर, वकील, वो सब इसका समर्थन कर रहे हैं, देश भर में समर्थन है। देखिए ट्रैक्टर कोई खराब हो गया है तो उसको भी बनाया जा रहा है। मैं तमाम किसान आंदोलन के रंग दिखा रहा हूँ, तमाम तस्वीरें दिखा रहा हूँ कि किस तरह से ये आंदोलन बना है, जिसको लेकर सरकार को समझ नहीं आ रहा है कि आखिर सरकार करे तो क्या करे।
तो किसान आंदोलन ने सरकार को फंसा दिया है। मामूली आंदोलन नहीं है, बड़ा आंदोलन है और सरकार को समझ नहीं आ रहा है कि इसे कैसे निपटेंगे। तो अभी हम लोग हाईवे के सर्विस लेन पर हैं। इसके बाद हम हाईवे पर जाएंगे। लंबी गाड़ियों का काफिला है, दूर तक ये सफ़र जा, जाता है। उसके बाद हाईवे पर जाके हम लोग इसको ख़त्म करेंगे। तो आज तमाम गाजीपुर आंदोलन की तस्वीरें दिखा रहा हूँ। ये तस्वीरें देखिए, देखिए किस तरह से लंगर चल रहे हैं, यहाँ खाने पीने का इंतजाम हो रहा है। और रोज कितने आदमी का खाना बन जाता है यहाँ?
यहाँ जी लाखों के हिसाब से बनता है, कोई लाखों के कोई गिनती आते रहते हैं।
लाखों के हिसाब से आते रहते हैं लोग, खाते रहते हैं, हैं?
हाँ जी, दिल्ली वाले भी जो
तो टीवी अखबार वाला कह रहा है सब कहाँ से आ रहा है पैसा?
ये संस्था है, किसान पैदा करता है, आप उद्योग कर सकते हैं, उसमें कौन सी आपकी आस्था है?
हाँ हाँ, मदद से चल रही है, मदद से सरदार जी, मदद से चल रहा है लंगर की कहाँ से पैसा आ रहा है?
ये तो धर्म के नाम पे चल रहा है, ये मदद से चल रहा है ये।
कह रहा है पाकिस्तान से आ रहा है।
वो वाहिगुरु नहीं है।
हम्म।
वाहिगुरु का सब कृपा वाहिगुरु की है।
तो देखिए गुरु नानक साहब के मानने वाले लोग हैं और देखिए महिलाएं जो हैं वो वो इस तरह से लंगर चला रही हैं। तो किसान आंदोलन जो है, तो क्या लग रहा है ये आंदोलन आप तो कई दिनों से सेवा कर रहे हैं, सरकार तो मानती नहीं दिख रही है साहब,
जी। सरकार का कुछ नहीं पता, किसानों को किसान भी अड़ गए।
तो आप लोग क्यों सेवा कर रहे हैं? आप लोग सरकार के खिलाफ हैं?
नहीं नहीं, हम सरकार के साथ भी नहीं है और किसानों के साथ हैं।
किसानों के साथ है। तो तमाम प्रोफेशन के लोग जो सिंपथाइज कर रहे हैं, मेरे कैमरामैन दिखाएंगे आगे तक कि देखिए किस तरह से, देखिए लगातार कुछ ना कुछ लंगर का दौर बढ़ता रहता है, चलता रहता है। और ये बड़ी तैयारी है, मैसिव तैयारी है किसानों की। बैकफुट पर तो किसान जाते हुए नहीं दिख रहे हैं जिस तरह की तैयारी है। मेरे कैमरामैन दिखाएंगे, देखिए हम लोग कितना दूर से चल के आ रहे हैं और भीड़ है। उसके बाद अब मैं मंच की तरफ बढ़ रहा हूं जहां किसान अपनी बात रखते हैं, तकरीर होती है। तो शाम का शाम का समय है, पाँच बज गया है, उसके बाद भी उत्साह में कमी नहीं है। लोगों को अंदाज़ा है कि लंबी चलेगी ये लड़ाई, लंबा संघर्ष है। और इस हिसाब देखिए मेला जैसा पूरा लगा हुआ है, तांता लगा हुआ है लोगों का। और अब हम लोग यहाँ आ गए हैं जहाँ से किसानों की तकरीर होती है। ये देखिए, ये ये देखिए, ये तमाम ओबी वैन की गाड़ियाँ लगी हुई है। ये देखिए, ये तमाम ओबी वैन लगी हुई है, ओबी वैन की गाड़ियाँ लगी हुई है। और ये देखिए तकरीरें, और ये हाईवे पर जो है अब शाम हो गया है, उसके बाद ही पूरा जमावड़ा है, पुलिस का जमावड़ा है, लेकिन यातायात अपने तरीके से चल रहा है, लोग आ रहे हैं। हैं, आप भी आंदोलन में हैं क्या?
मीडिया से भैया।
अच्छा, आप मीडिया से हैं। तो देखिए मीडिया की ओबी वैन है, लेकिन सबसे ज़्यादा गुस्सा मीडिया वालों पर है लोगों का। तमाम चैनलों के ओबी वैन तो जरूर लगे हुए हैं, लेकिन इनके खबरों पर लोग भरोसा नहीं कर रहे हैं। जैसे मीडिया कर्मी लाइव आने दे, देने आते हैं या रिपोर्ट करते हैं, वो उन पर नाराज़ होते हैं, गुस्सा दिखाते हैं। हैं और देखिए ये ये आप लोग आंदोलन में आए हैं क्या? हैं, कहाँ से आए हैं आप लोग?
यही लोकल।
लोकल हैं, तो आंदोलन में आए हैं।
यस।
तो देखिए आंदोलन में आए हैं लोग और ये तस्वीरें दिखा रहा हूँ किसान आंदोलन का, तो दूर तक है। और तमाम कवरेज के बाद किसान आंदोलन की गाजीपुर की तस्वीरें दिखा रहा हूँ आपको, SINGHU BORDER और टिकरी बॉर्डर की भी तस्वीरें दिखाऊंगा। तो देखिए किस तरह की बड़ी तैयारी है।
लगातार खाने पीने लंगर का दौर चलता रहता है। सबसे ज़्यादा SOCIAL MEDIA आपको दिखेगा। देखिए, दो SOCIAL MEDIA की पत्रकार जो है वो वो अपना कवरेज कर रही हैं। तो ये तस्वीरें दिखा रहा हूँ, लंबा दूरी तक आपको जाना पड़ेगा। तो ये तस्वीरें गाजीपुर की है, आपको टिकरी भी दिखाऊंगा, सिंघू बॉर्डर भी दिखाऊंगा। तो तैयारी बड़ी लंबी है, किसान लोग हैं वो जमे हुए हैं। ये देखिए, खाने पीने का भी दौर चल रहा है, लंगर चलता रहता है। तो इस तरह से लंबी तैयारी किसानों ने की है। हैं, बताइए कहाँ से आए हैं आप?
हम अयोध्या से आए हैं।
तो सरकार तो मान नहीं रही है बात।
अरे मानेगी ना, हम लोग यहाँ पर हैं तो मानेगी, इसीलिए तो आए हैं।
हाँ, तो देखिए इनको भी भरोसा है कि सरकार को मना लेंगे, सरकार की तैयारी है।
जी।
तो लंगर लगातार चलता रहता है, चाय बिस्किट का दौर चलता रहता है। तो ये तस्वीरें मैं दिखा रहा था ghazipur border की। आप देख सकते हैं किसान भी डटे हुए हैं, वो किसी भी कीमत पर बिना बिल वापस किए हुए घर लौटने को तैयार नहीं है। आज मैं ghazipur border से तस्वीरें दिखा रहा था, कोशिश करूंगा कि टिकरी बॉर्डर और सिंघू बॉर्डर से दिखाएं। तो ये तस्वीरें हैं और ये मैं फिर कह रहा हूं कि सरकार ने मीडिया को आगे किया है, इस बार वो 700 प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली है। लेकिन सबसे ज़्यादा किसान अगर किसी से नाराज़ है तो वो प्रधानमंत्री NARENDRA MODI, AMIT SHAH और इस देश की मीडिया से। आपको तय करना है, आप अपनी प्रतिक्रिया दीजिए कि आप सरकार पर की बातों पर भरोसा करते हैं या किसानों की मांग का समर्थन करते हैं। आपकी क्या राय है, क्योंकि आप इस देश के मालिक हैं, आपकी राय बहुत ज़रूरी है। कैमरामैन तारा दत्त के साथ SHAMBHU KUMAR SINGH, NATIONAL DASTAK, ghazipur border, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।